तो यहाँ पर हम study करेंगे numbers की बारे में 10 to 20 तक है ना तो दिया गहा है यहाँ पर देखें तो रिवीव We know the counting numbers 1 to 9 है ना हम जानते हैं कि जो 9 to sorry 1 to 9 जो है यह क्या है counting number है है ना यह क्या है counting number है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 This is a counting number हमें पता है कि यह क्या है counting number है Count करने के लिए हम इसके use करते हैं We know zero is also a number है ना हमें पता है कि हम जानते हैं कि जो zero है वो भी एक number है है ना क्योंकि इसका भी use होता है We know that by adding 1 we get the greater number just after है ना हम यह भी जानते हैं कि यदि किसी number में हम one add करते हैं तो उससे हम बड़ा number प्राप्ते करते हैं greater number प्राप्ते करते हैं है ना अगर हम किसी संख्या में किसी number में हम one add करते हैं तो उससे बड़ा number हम राप्ते करते हैं मतलब just उसके आने वाला number just after का number हम यहाँ पर आता है ठीक है जैसे किसी number से हैं यहाँ पर five है यह number five में plus one करेंगे हम मनिकी one add करेंगे हम five में हम one add करेंगे तो यह equal to कितना हो जाएगा six है यह किसी संख्या में हम one add करते हैं तो उससे आप्टर का number मिलता है इसको क्या लिखेंगे हम six greater than five ठीक है in the same way a number just after nine इसी प्रकार से same इसी प्रकार से कोई number आता है nine के बाद उसको हम आगे देखेंगे इसी तरह से कोई number है जो nine के बाद आता है ठीक है तो nine के बाद क्या आता है ten है न तो हम यहाँ पर ten के बारे में study करेंगे the number ten ten कैसे लिखते है one और zero ten this is a ten यहाँ पर देखें ten कब आएगा जब हम nine में plus one करेंगे तो equal to क्या आएगा ten आएगा ठीक है न इसके spelling क्या होता है ten come just after nine तो ten जो है कब आता है just nine के बाद आता है ठीक है लिखे ten come just after यहनि की बाद होता है न तो ten कब आता है just nine के बाद आता है तो 10 जो है यहाँ पर greater than 9 से greater than मतलब बड़ा ठीक है तो यहाँ पर 10 जो है बड़ा है किस से 9 से इसको कैसे लिख सकते हैं 10 greater than है यहाँ पर इसके मुझ खुला हुआ रहा है क्योंकि 10 जो है greater than है उसके बाद देखिए यहाँ पर क्या दिया है कि ता नंबर 10 है इस टू डीजिट है ना 10 जो है क्या है टू डीजिट नंबर है यह जीरो वन और वन है तो टू डीजिट नंबर 10 इस टू डीजिट नंबर लेप्ट वन इस वन लेप्ट वन लेप्ट साइड में क्या है वन है और राइड साइड में क्या है जीरो ठीक है each digit has a place इसको कैसे place से सो करते हैं यहाँ पर देखिए 1 position में 0 आएगा और 10 position में 1 आएगा this is a 10 ठीक है in the numbers 10 यहाँ पर 10 10 को हम कैसे को करेंगे कि जो place value अब 0 is 1 और 1 0, 1s और 0 देखिए यहाँ पर 1s place में क्या है 0 है मने की 1 जो है 0 है और उसी प्रकारशी हाँ पर place value आप 1 is 10 यहाँ पर 10 place में क्या 1 है यानि की 10 place में 1 है यानि की 1 10 है ना ठीक है 10 place में 1 है यानि की 1 10 उसके बद हम यहाँ पर study करेंगे making 10 10 कैसे बनाना अपने को 10 कैसे कैसे बना शकते है we can make 10 by adding difference pairs of numbers upon 1 to 9 हम 10 कैसे बना सकते है बहुत सरे चो numbers होते है pairs होते है उसमें add करके हम 10 बना सकते है अलग-अलग प्रकारशी हम 10 बना सकते है अलग-अलग number को add करके जैसे कि हाँ पर कितने dot है 1,2,3,4,5,6 dot है ठीक है इसमें हम plus करेंगे कितने dot को 4 dot को 1,2,3,4 याले कि 6 plus 4 equal to क्या हो जाएगा 10 ठीक है हम 6 हमें plus 4 करके क्या बना सकते है 10 बना सकते है इसे प्रकारशी हाँ पर कितने dot है 1,2,3,4,5 5 dot है तो 5 dot में हम कितने dot और add करेंगे तब 10 बनेगा 5 ठीक है 1,2,3,4,5 5 plus 5 equal to 10 ठीक है इसे प्रकारशी और कैसे making 10 कर सकते है आप लोग कैसे 10 बना सकते है 1 plus 9 करेंगे तो 10 आएगा 2 plus 8 करेंगे तो 10 3 plus 7 equal to 10 4 plus 6 equal to 10 5 plus 5 equal to 10 है ना 6 plus 4 equal to 10 7 plus 3 equal to 10 8 plus 2 equal to 10 और 9 plus 1 equal to 10 तो ऐसे हम इतने नमबर पर हम 10 बना सकते है उसके बाद आपको यहाँ पर क्या करना है feel in the missing numbers है ना जो miss हो गया है वो नमबर को आपको क्या करना है feel up करना है feel करना है तो देखिए यहाँ पर कितने यहाँ पर वो है square 1,2,3,4,5,6,7,8,9 तो हम 9 में कितना square एड़ करेंगे तब वो 10 होगा तो 1 है ना यह 9 है यह 1 को और हम एड़ करेंगे तो 9 और 1 कितना हो जाएगा 10 इसे परकाश यहाँ पर देखिए कितने square है 1,2,3 तो 3 में हम कितना और एड़ करेंगे तब वो 10 होगा 7 ठीक है यहाँ पर कितने करेंगे 7 7 plus 3 equal to 10 इसे परकाश यहाँ पर देखिए कितने star दिया गए है 2 star है 2 में हम कितना एड़ करेंगे तो 10 बन जाए तो 2 में हम कितना star और बनाएंगे 8 8 plus 2 equal to 10 यहाँ पर देखिए कितने star है 4 1,2,3,4 4 में हम कितना star और बनाएंगे क्यों 10 हो जाएगा 6 star ठीक है तो ऐसे हम 10 बना शकते हैं ठीक है इसको आपनों के अपने copy में क्या करोगे नोट करोगे